राधे राधे, हरे कृष्णा, कैसे हो आप सभी लोग? आशा करती हूँ आप सभी परम मंगल में हो गए, स्वस्थ हो गए, अच्छे हो गए। आज की वीडियो बहुत स्पेशल वीडियो है और आज की वीडियो है, क्या राधा रानी और भगवान श्री कृष्ण जी का विवाह हुआ था? क्या हमारे किसी ग्रंथों में राधा रानी और भगवान श्री कृष्ण जी के विवाह के बारे में वर्णन है? अगर राधा रानी और श्री कृष्ण जी का विवाह हुआ था तो वो विवाह कब हुआ था? क्या कुछ उसका साक्षी है जिसकी कोई पेड़ हो गया जो उसका साक्षी हो गया? और आखिर उनका विवाह क्यों हुआ था, किसने कराया था? और क्या वृंदावन में आज भी ऐसी कोई जगह है मथुरा वृंदावन में यहाँ पर ये सिद्ध होता हो कि राधा रानी का विवाह श्री कृष्ण जी के साथ हुआ था? तो आज मैं आप लोगों को बता रही हूँ राधा कृष्ण का विवाह। और यहाँ पर राधा रानी का पूरे ब्रज चौरासी कोस में एक ही मंदिर है। यहाँ पे राधा रानी की मांग में भगवान श्री कृष्ण जी सिंदूर भर रहे हैं। जी हाँ, आज मैं बात करने जा रही हूँ भांडेर वन के बारे में। भांडेर वन वृंदावन से थोड़ा सा आगे ही स्थित है। भांडेर वन में श्री राधा जी और भगवान श्री कृष्ण जी का मंदिर बना हुआ है। इस मंदिर में जो विग्रह स्थित है, मतलब इस मंदिर में जो भगवान श्री कृष्ण और राधा रानी की जो प्रतिमा है, वो पूरे ब्रज चौरासी कोश में एक ऐसी प्रतिमा है जिसमें भगवान श्री कृष्ण जी राधा रानी की मांग में सिंदूर भरते हुए दिखाया गया है। इतना सुंदर विग्रह है ना कि भगवान श्री कृष्ण जी राधा रानी की मांग में सिंदूर भर रहे हैं। और ये दृश्य देखकर मन में जरूर सवाल उत्पन्न होता है कि राधा रानी और भगवान श्री कृष्ण जी का अगर विवाह हुआ है तो कौन से ग्रंथ में उसका वर्णन है, क्योंकि राधा रानी बड़ी थी, कन्हैया जी छोटे थे और जब मांग भरने लगे तो उन्होंने अपने पैरों की उंगलियों पैरों की उंगलियों पर खड़े होकर खड़े होकर राधा रानी जी की मांग भरी थी। आप ना जब भी भांडेर वन जाओ, जो कि वृंदावन से थोड़ा सा ही आगे पड़ता है भांडेर वन, यहाँ पे एक वृक्ष भी है जो इस चीज़ का साक्षी है और वहाँ पर जो ये चित्रण है जिसमें भगवान श्री कृष्ण जी अपने पैरों की उंगलियों पे खड़े हुए हैं, क्योंकि राधा रानी जी उनसे उम्र में भी बड़ी थी और लंबाई में भी बड़ी थी और राधा रानी की मांग भर रहे हैं। पुजारी जी खुद दर्शन करवाते हैं ठाकुर जी के चरणों के। और इसका जो वर्णन है ना, ये गर्ग संहिता में मिलता है। गर्ग संहिता के अनुसार राधा कृष्ण जी का जो विवाह है वो भांडेर वन में हुआ था। आज भी उत्तर प्रदेश के मथुरा जिला में मौजूद है। मथुरा से ये कुछ दूर, थोड़ी सी दूर दूरी पर है, 20 किलोमीटर लगभग दूरी है। राधा कृष्ण जी से जुड़ी ही होने के कारण इस जगह को बहुत ही पवित्र माना जाता है, भांडेर वन को, जो कि मथुरा से 20 किलोमीटर दूर है। जिस जगह पर राधा और श्री कृष्ण जी का विवाह हुआ था, आज भी वहाँ पर एक पेड़ मौजूद है। उस पेड़ के नीचे राधा श्री कृष्ण जी के साथ भगवान ब्रह्मा जी भी उपस्थित हैं।
साथ ही पेड़ के नीचे एक बोर्ड पर विवाह का पूरा वर्णन दिया हुआ है। एक दिन नंद बाबा बालक कृष्ण को गोद में लेकर घूम रहे थे। घूमते हुए वो दोनों पहुँच गए और पहुँचते ही भगवान श्री कृष्ण जी ने अपनी माया से आंधी तूफ़ान का वातावरण बना दिया। भगवान कृष्ण की इच्छा हुई ही तब से वो वन में बहुत तेज तूफ़ान आ गया और यह देख के नंद बाबा डर गए कि वे श्री कृष्ण को गोद में लेकर एक पेड़ के नीचे खड़े हो गए। भगवान का स्मरण करने लगे। उसी समय वहाँ पर देवी राधा आ गई। नंद बाबा कृष्ण और राधा के देव अवतार होने की बात जानते थे। वह देवी राधा को देखते ही हाथ जोड़कर उनकी स्तुति करने लगे। कुछ समय बाद नंद बाबा बाल रूपी भगवान श्री कृष्ण जी को देवी राधा रानी के हाथों में सौंपकर वहाँ पर चले गए और नंद जी के जाते ही श्री कृष्ण ने अपना दिव्य रूप धारण कर लिया और श्री कृष्ण जी की इच्छा पर भगवान ब्रह्मा वहाँ पर आ गए और उसके बाद भगवान ब्रह्मा ने अग्नि की स्थापना करके देवी राधा और भगवान श्री कृष्ण जी का विवाह कराया। राधा कृष्ण जी के विवाह के सभी देव देवताओं ने भाग लिया और उन्हें आशीर्वाद दिया। भांडीर वन में जिस भांडीर वृक्ष के नीचे ब्रह्मा जी ने कन्हैया जी और राधा रानी के फेरे कराए थे, उस वृक्ष का पवित्र प्राकृतिक गठबंधन हुआ है। यह कुदरत का ऐसा नज़ारा है जिसकी शोभा देखते ही बनती है। इस स्थान की महिमा का जो वर्णन है मैं अपने शब्दों में बयान नहीं कर सकती। विवाह हुआ था तो एक पेड़ इस विवाह का साक्षी बना था और इस विवाह में केवल चार लोग मौजूद थे। इस विवाह में ब्रह्मा जी, नारद मुनि, स्वयं राधा रानी और भगवान श्री कृष्ण जी मौजूद थे। भांडीर वन वह स्थल है, यहाँ पे ब्रह्मा जी राधा कृष्ण जी का विवाह कराने आए थे और यह स्थल बहुत ज़्यादा ऐतिहासिक है। अच्छा, गर्ग संहिता के साथ साथ ब्रह्म वैवर्त पुराण में भी इसका वर्णन आया है। हिंदू धर्म में ना बहुत महत्व होता है कन्यादान का और उसी समय राधा रानी का जो कन्यादान किया था वो नारद मुनि ने किया था। कहते हैं भांडीर वन में जिस बट वृक्ष के नीचे ब्रह्मा जी ने विवाह कराया था उसकी जटाएँ विशालकाएँ फैली हुई हैं। उस बट वृक्ष की शाखाओं में बना विवाह मंडप आज भी मौजूद है और राधा रानी जी की मांग में सिंदूर भरते हुए श्री कृष्ण जी के दुर्लभ छवि इस मंदिर में प्राचीन समय से स्थापित है। पूरे भारतवर्ष में ऐसा मंदिर नहीं है, ऐसा मंदिर केवल और केवल भांडीर वन में ही है। भांडीर वन में श्री राधा जी और श्री कृष्ण जी का मंदिर बना हुआ है। इस मंदिर में स्थित अपने इस जो विग्रह है वो अपने आप में अनोखा है। यहाँ पे सोमवती अमावस्या के दिन पर मेला लगता है और भांडीर वन के भांडीर कूप में हर सोमवती अमावस्या के दिन आज भी दूध की धारा निकलती है। मान्यता है इस अवसर पर यहाँ स्नान व पूजा करने से निसंपत्ति जो दंपति है उनको संतान की प्राप्ति होती है। आज भी बांसुरी की तान सुनाई देती है। भांडीर वन के पास एक बंसीवट नामक स्थान है। कहते हैं भगवान श्री कृष्ण जी यहाँ पे गैया चराना आया करते थे। देवी राधा यहाँ पे श्री कृष्ण जी से मिलने और बांसुरी की तान सुनने आया करती थी। यहाँ मंदिर के बट वृक्ष के विषय में मान्यता है कि अगर आप इसको अभी भी कान लगा के सुनोगे इस मंदिर के बट वृक्ष तो यहाँ पे अभी भी श्री कृष्ण जी और राधा रानी की बांसुरी की आवाज़ सुनने को मिलती है। भांडीर वन के बारे में एक जानकारी मैं आपको और दे देती हूँ कि जो भांडीर वन में जिस बट वृक्ष के नीचे राधा रानी और श्री कृष्ण जी का विवाह हुआ था, उस बट वृक्ष की जो शाखाएँ हैं वो एक दूसरे से लिपटी हुई हैं और यह अपने आप में एक दुर्लभ योग है। गर्ग संहिता में और गीत गोविंद के अनुसार और ब्रह्मवैवर्त पुराण के अनुसार ये कथा आती है।
तो आशा करती हूँ आप जब भी मथुरा वृंदावन जाओगे तो वृंदावन से 10 किलोमीटर दूर और मथुरा से 20 किलोमीटर दूर इस भांडीर वन में अवश्य जाओगे और राधा रानी और भगवान श्री कृष्ण के विग्रह के दर्शन करोगे और जिसके साक्षी स्वयं ब्रह्मा जी भी हैं और उनका भी चित्रपट वहाँ पे स्थित है। उस बट वृक्ष की परिक्रमा भी अवश्य कीजिएगा और साथ ही के साथ अगर आपने संतान दंपति हैं तो मेक श्योर कि आप लोग ज़रूर और ज़रूर सोमवती सोमवती अमावस्या वाले दिन वहाँ पर जाकर पूजा अर्चना वंदना करके भगवान श्री कृष्ण जैसे सुंदर लाला की प्राप्ति करोगे। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो आप अपना यूट्यूब चैनल Hari Bol को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। राधे राधे, हरे कृष्णा, Hari Bol.